नमस्कर दोस्तों आपका स्वागत है आज की फ्रेश वीडियो में आज माम को सिखाऊंगा कि इस तरह साब वर्डप्रेस वेबसेट में इमेल सब्क्रिप्शन सिस्टम एड़ कर सकतों जैसे आप अपना निया पोस्ट पब्लिश करोगे ओटोमेटिकली आपके सभी सब्सक् करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह जो सब्सक्रिप्शन सिस्टम एड़ करने से पहले आपकी वर्डप्रेस वेबसेट के अंदर इमेल सर्विश अच्छी होने चाहिए जैसे कि आप कोई भी जो होस्टिंग यूज करता है आपकी वेबसेट में से अच्छी तो अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो मैं वीडियो बना चोका हूं यहां पर आपको दिखे देखा है और वीडियो के डिस्क्रिशन में इसका लिए मिल जागा इसके अंदर में आपको स्टेबजटे प्रोसेस के अंदर बता है कि इस तरह से वर्डप्रेस इमेल सेंडनी होगे और इमेल सेंडनी होगे तो जो आपके सब्सक्रेबर को नोटिकी फेशन नहीं मिल पाएगा तो इसलिए आपको साइट के अंदर बेश्ट इमेल सर्विसिस होना बहुत ही जरूरी है तो छली स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो तो सिंपल सबसे पहल आपको प्लगिन का यूज करना पड़ेगा तो आपको जाना पड़ेगा प्लगिन इसके बाद एड नियू प्लगिन इसके बाद सर्व प्लगिन के अंदर आपको लिखना है इमेल नोटिकी फेशन तो आपके सामने तीसरा प्लगिन हैगा इसका आपको यूज करना है इमे अंदर शो करवाना होगा तो simple आपको जाना है आपके appearance में इसके बाद widget में क्योंकि इसके अंदर कोई setting करने के जरूदने है by default इसका तो subscription widget है वो आपकी wordpress website के अंदर आजाएगा plugin active करने के बाद तो simple आपको यहाँ पर देखे देगा email subscriber इसके उपर click करके आपको इसको dragon drop करक यह तो आपके single post के अंदर भी shortcut के मुद्दे साफी से add कर सकते हो तो यहाँ पर हमने इसको add कर दिया हमारे sidebar के अंदर इसके बाद यहाँ पर एक बार हम test कर लेंगे कि क्या हमारे side के अंदर होता है या नहीं तो देखे यहाँ पर successful widget add हो चुका है sidebar के अंदर यहाँ पर आपको दिखा देगा name और email तो कोई भी visitor यहाँ पर इसका नाम और email लखेगा तो आपकी site के अंदर subscriber हो जाएगा और जब भी आपने निया post publish करोगे तो automatically इसको एक notification send हो जाएगा कि इस site के अंदर निया post publish पड़ेगा इसके बाद ही notification send होगा इसका मतलब कि आपके site के अंदर spam subscriber नहीं आएगे तो आई यहाँ पर मैं आपको एक-दो subscriber add करके दिखाता हूँ तो सबसे पहले यहाँ पर कोई भी visitor इसका नाम लखेगा इसके बाद इसका email और subscribe button पे click करेगा तो देखिए आपको देख वो verify करना पड़ेगा इस तरह से successfully subscribe देखिए इस तरह से तो यह होगी जब अब देखिए जो fast email service आपके site के अंदर है तो इतनी fast way में जो आपका email deliver होगा इसके जैसे हमने verify कि है तो एक और mail आ चुक है welcome to e-customer care तो यहाँ पर हम successfully e-customer care के subscriber हो चुक है इसके बाद यहाँ पर हम दूसरा email भी add कर लेते हैं ताकि जब भी हम यहाँ पर जो email send कर यहन कि जब भी हम post publish करोगे तो आपको पता से लेगा कि यह जो actually यहाँ पर से email send होते हैं तो यहाँ पर हम दूसरा subscriber add कर लेते हैं बीम टेक्टिप और इसका बाद subscribe button पर क्लिक करते हैं और इसका में email verify क कर लेता हो तो देखे आपको देखे देगा कि हम subscriber बंचो के एक customer जो यह दोनों email को open रखेंगे और जब हम test करेंगे live तो आपको पताशा लगा कि जब भी हम किसी भी परकर का post publish करेंगे तो यहाँ पर email आता है या नहीं तो यह हो गया subscriber इस तरह से आपके site के अंदर आपको subscriber widget add करना है दिस तरह से आपका traffic आएगा तो आपके site के अंदर आपकी subscriber की एक strong list बील होगी और इसकी मदर से आपको in picture की subscriber की जो list है वो बहुत ही helpful होगी आपके site के अंदर traffic लाने में इसके बाद आपको इतना करने के बाद आपके पांस अब देखिए जितनी भी जो आपके subscriber है इसकी एक list आएगी तो वो check करने के लिए आपको जाना पड़ेगा email subscriber और audience के उपर आपको click करना है तो वहाँ पर जितनी भी आपके subscriber होगे इसकी list यहाँ पर आपको यह होगी और यहाँ पर आपको green take इसका मतलब की subscriber हो चोगा है और इसने इसका email भी verify कर लिया है और य आपको template बनना है एक आपकी single post का तो किस तरह से simple आपको यहाँ पर जाना है campaign के उपर click करना है इसके बाद यहाँ पर आपको manage template के उपर click करना है और यहाँ पर आपको एक template add करना है add new template के उपर आपको click कर गे इसके बाद यहाँ पर template का नाम आपके मुतबिक जो भी आपको डिजाइन करना है तो सबसे पहले देखिए आपको वाई डिफोल अवेलेबल कीवड मिलेगे जिसके मुद्द से आप पर्टिकुलर डेटा को डेटराइब कर पहोगे जैसे कि सबसे पहले हम क्या करना है कि यहां पर हमें जो भी हम पोस्ट पब्लिश करेंगे इसका टाइट लगता कि आपका जो सिंगल पोस्ट है इसका आपको थोड़ा सा कंटेंट शो करवाना है तो यहां पर आपको जो मिलेगा यहां देकि पोस्ट एक्सपेट इसको आप सिंपल यहां से सिले कर लिजे और यहां पर आप इसे पेस्ट कर दीजे अगर आपको लगता कि आपका post के अंदर जो thumbnail है इसको आपको शो करवन है तो post image का भी आपको यहां पर option मिलेगा इसके बाद आपको यहां पर एक link देना होगा जिसके उपर क्लिक करके विजिटर आपकी पोस्ट के अंदर आचकते हैं यान की ओरिजिनल पोस्ट के उपर जो यह शॉंट कोड है वो देना पड़ेगा इसके अंदर क्या होगा पोस्ट लिंक का आपको शॉंट कोड होगा देखिए यह वाला तो इसको यहां सब कोफ यहां पर आपके पोस्ट की इमेज भी आप शो करवा सकते हों तो यह काफी अच्छा रगएगा आपका टेम्पलेट तो यह दश्ट आपको सिखाने के लिए में टेम्पलेट डिजाइन कर रहा हूं इसके बाद इतना करने के बाद आपको और कुछ नहीं करना है सिंपल यहा पर आपको सबसे पहले सिलेक लिस्ट में जाना तो यहां पर आपको सिलेक करना आपका मेन लिस्ट इसके बाद टेम्पलेट के अंदर आपको सिलेक करना न्यू पोस्ट टेम्पलेट यहां पर ओल्ल केटेगरी और सिंपल आपको सेव चैंजिस पर क्लिक करना है तो देखि यहां पर टेस्ट इसके बाद पोस्ट और यहां पर कंटेंड यह हम लिखेंगे यहां पर रिखेंगे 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 यहां पर रिख करना है रिपोट के उपर तो जैसे वहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको ओटोमेटिकली शो हो जाएगा कि आपका केमपियन पेंडिंग भेंजन की क्यूँ में हैं और यहाँ पर आपको देखे इमेल है वह बिन चैन्ट सक्सेस्फुली कि इतने सब्क्राबर को चैन्ट हुआ वह भी आपको यहाँ पर दिखा देगा इसका बदम चेक करते हैं अमारा मेल तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर मेल आचुका है देखिए एक कस्टमर के के चरफ से न्यू पोस्ट इसका बा आप जो जैसे पोस्ट पॉश्ट करते हो इसके बद आपके सभी सब्क्राबर को मेल सेंड कर पाते हो इसके बद दूसरे ब्रॉजर कंदर आपको यहाँ पर दिखा देगा यह भी आपके सामने आचुका है न्यू पोस्ट इसका बाद जर्ष्ट डेमो तो इस तरह सब बिल बेनिफिट आपको बहुत ही होगा जैसे आपका जो सब्क्राबर का लिस्ट बड़ा होगा तो आपकी स्याट के अंदर ट्राफिक भी बहुत ही ज़्यादा आएगा तो आई होप कि दोस्तों आपको समझ में आगे हो किस तरह से वड़परेस वेबसर से जब अपना तो नोटी की पेशन सेंड कर सकतों अभी भी आपके उनने कुछ क्योंशन है तो मुझे कमेट्स के अंदर आप पूसकतों इसका आंसर में डेपिनिटली दोंगा थैंक्यू परोशन दिस वडियो